So next we are having Dalton's atomic theory. तो डाल्टन की हम एटॉमिक थ्योरी भी अच्छे से रीड करेंगे कि डाल्टन ने हमें क्या कुछ बताया था। तो फर्स्ट वी आर हैविंग कि matter is made up of tiny particles called atoms. ये हमने सबसे पहले रीड किया था कि डाल्टन ने बताया कि जो भी मैटर होता है उसके अंदर small particles, tiny particles present होते हैं और इन टाइनी पार्टिकल्स को हम बोलते हैं कि वो एटम है, ठीक है। सेकंड इसने बताया कि atoms आर इनडिविजिबल। जो भी हमने ये atoms के बारे में रीड किया कि एटम को हम डिवाइड, फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते कोई भी फिजिकल या केमिकल मीन्स से, ये डाल्टन ने बताया था, ठीक है। सो atoms आर इंडिविजिबल मतलब कि कोई भी एटम को आप फर्दर इसके सब एटॉमिक पार्टिकल्स में, सब इसको मतलब पार्टिकल्स में डिवाइड नहीं कर सकते। तब के टाइम में डाल्टन ने बताया था, उसको वैसे उस टाइम में ऐसे पता नहीं था कि उसको हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में डिवाइड कर सकते हैं, तो फिलहाल उसको तो नहीं पता था ना, तो उसने तो अपनी एटॉमिक थ्योरी में ऐसे ही बताया कि हम atoms को फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। तो third postulate we are having atoms can not be created nor be destroyed, कि हम atoms को क्रिएट भी नहीं कर सकते और एटम को डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते, ठीक है। Next postulate of Dalton atomic theory is atoms of same element are identical in mass and other properties. For example मेरे पास यहाँ पे एक हाइड्रोजन है और एक मेरे पास यहाँ पे हीलियम एलिमेंट है, ठीक है। जो भी हाइड्रोजन के अंदर atoms होंगे और जो भी यहाँ पे हीलियम के अंदर atoms होंगे, इस हाइड्रोजन के atoms का मास सेम होगा और इस हीलियम के एटम का मास सेम होगा। मतलब इसके अंदर अंदर जो एटम है वो सेम सेम है, same size, same mass, same properties के होंगे, और जो हीलियम वाले अपने अपने atoms हैं वो अपने मास, साइज और जो शेप वगैरह वो सेम होगी। तो डिफरेंट एलिमेंट के जो अंदर elements, जो अंदर मतलब atoms होते हैं, उन सभी की जो मास है, प्रॉपर्टीज है, वो सभी कुछ सेम होता है। और अगर मैं डिफरेंट elements की बात करूं तो इन elements का मास डिफरेंट होगा, इन elements का मास डिफरेंट होगा, क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल ये हाइड्रोजन है, ये हीलियम है, तो इसके atoms कुछ डिफरेंट होंगे, इसके एटम कुछ डिफरेंट होंगे, इसका मास कुछ डिफरेंट है, इसका मास कुछ डिफरेंट होगा। तो अगर आप डिफरेंट elements लोगे तो डिफरेंट elements के डिफरेंट मासेज होंगे atoms के।